सुना है कुछ लोग विद्रोह करने वाले है शायद से उन्हें नेत्रुत्व करने वाला मिला है शायद फिर कोई महामाना होने वाला है शायद फिर किसी कौम का जनम होने वाला है शायद फिर से कोई नया देवाला ये बनने वाला है फिर से एक गवरव गन्त लिखा जाएंगा फिर से उसका सहित्या बहुत पड़ा जाएंगा फिर से उसी की कौम के घरों के दिवारों पर उसकी बड़ी बड़ी तस्वीरे लगा जाएंगी और क्या फूल अरपन किये जाएंगे फूल अर्पन किये जाएंगे और बस उसके दिखाए रास्ते को तिलान जली दी जाएंगी हुँगा महामानव नयावो परक्रियाए फिर से वही हुँगी इतिहास फिर से वही भारत में लिखा जाएंगा जी भारत के इतिहास में महामानव की कोई कमी नहीं और भारत के हास में इन मूर्तियों का काम भी कुछ कम नहीं पता नहीं बहुत बिखरे हैं बहुत बटे हैं यहाँ पे अमबेटकर मेरा गांधी तेरा बुद्ध महारो का सिक्का नानक बुद्ध महारो का पता नहीं यहाँ के महामानव ने इतना सुंदर सुत्र दिया लोगों को जोडने का वसुदेव कुटम बकम विश्व को परिवार कहना सिखाया विश्व को परिवार कनक कहना सिखाया पर यहाँ के महामानव ने जो रास्ता दिखाया उसी रास्ते पे इनका पुतला लगाया जी ये भारत है पुतलों का देश है इसके हर चोक पे तुम्हें पुतला दिखेंगा यहाँ पे दिल तुम्हें बहुत कम बसा मिलेंगा यहाँ पे तुकडे तुम्हें बिखरे मिलेंगे क्या पढ़ते हो श्रीप किसी एकी इश्वर का दैवत्व अरे क्या पढ़े मिलते हो कुराणों और गीताओं में चलो एक नई ग्राम गीता लिखते हैं चलो, एक नई ग्राम गिता लिखते हैं, सारे महामानों का इतिहास एक ही किताब में लिखते हैं, चलो, एक ही कौम बनाते हैं, क्या साथ दोंगे मेरा, क्या साथ दोंगे मेरा, क्या इतना कठिन काम करोंगे मेरे साथ, क्या मुझे ही एक न्या महामानव बनाऊंगे क्या मेरा भी एक न्या गउराउग__ दिखूंगे क्या फिर इसे मेरे नाम पर एक नई कौ्ञ बनाऊंगे रहने दो मुझे नहीं चाए महामानव करने ह Jugender हमाइ बहें है क्या झाल झाल